Hello class 11th students, sets के फिफ्थ एक्सरसाइज के फिफ्थ क्वेश्चन को हम लोग आज के वीडियो में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन बोला है draw appropriate venn diagram for each of the following. हमें ए यूनियन बी के डैश के लिए venn diagram बनाना है, ठीक है। तो मैं बता रहा हूँ बहुत ही ईजी है। आ, अगर डैश की बात कर रहा है तो डैश हमेशा यूनिवर्सल सेट से होता है, ठीक है। डैश मतलब हमें यूनिवर्सल सेट का हेल्प लेना पड़ेगा। तो क्योंकि मुझे venn diagram बनाना है तो सबसे पहले मैं यूनिवर्सल सेट बनाऊंगा। सबसे पहले मैं क्या करूंगा, यूनिवर्सल सेट बनाऊंगा। तो मान लेते हैं ये है एक यूनिवर्सल सेट, ठीक है। और इस यूनिवर्सल सेट के अंदर हमें ए और बी बनाना है, ठीक है। तो बना दे रहे हैं, कौन सी दिक्कत वाली बात है। ये रहा ए और ये रहा बी। तो क्लियरली देखिए यहाँ पे ये ए है और ये बी है, लिख दे रहा हूँ मैं नाम, ठीक है। ये ए है और ये बी है। तो ए यूनियन बी का मतलब क्या होता है, ए यूनियन बी मतलब ये पूरा एरिया, ठीक। और याद रखिएगा ये जो है वो क्या है, यूनिवर्सल सेट है, यू। और मैं फर्स्ट वाले का venn diagram बना रहा हूँ, ठीक है, इस वाले के लिए मैं venn diagram बना रहा हूँ। तो ए यूनियन बी मतलब, ए यूनियन बी मतलब ये वाला एरिया जिसको मैं वाइट कलर से शेड कर रहा हूँ, ये एरिया, ठीक। और ए यूनियन बी डैश मतलब, ए यूनियन बी डैश मतलब होता है कि यूनिवर्सल सेट में से ए यूनियन बी हटा दीजिए। तो अगर यूनिवर्सल सेट में से ये एरिया हटा देंगे तो कौन सा एरिया हमें ब-, दिखेगा, क्लियरली है ये वाला एरिया दिखेगा। देखिएगा जिसको मैं रेड कलर से शेड कर रहा हूँ यही एरिया दिखेगा ना। अगर मैं यूनिवर्सल सेट में से ए यूनियन बी हटा दूँ तो ये हमें यही रेड वाला एरिया दिखेगा, ठीक है। तो ए यूनियन बी डैश मतलब ये रेड वाला एरिया, ये रेड वाला एरिया, ठीक है। यही क्या हो जाएगा, ए यूनियन बी का डैश हो जाएगा, ठीक है। फिर से समझाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे डैश दिया है तो मुझे एक यूनिवर्सल सेट बनाना पड़ेगा, तो मैंने यूनिवर्सल सेट बना दिया। अब यूनिवर्सल सेट के अंदर ही ए और बी होंगे, तो ये रहा ए और ये रहा बी, ठीक है। ए यूनियन बी मतलब, ए यूनियन बी मतलब ये अंदर वाला एरिया, और ए यूनियन बी डैश मतलब, ए यूनियन बी डैश मतलब होता है कि यूनिवर्सल सेट में से आपने ए यूनियन बी यानी ये वाला चीज़ हटा दिया है। तो जब ये चीज़ हटा देंगे तो यही रेड वाला एरिया बचेगा ना, यही हमारा आंसर हो जाएगा। मतलब A union B dash actually ये रेड वाला एरिया रिप्रेजेंट कर रहा है। अब सेकंड वाला पार्ट सॉल्व करेंगे, तब तक इसे नोट कर लीजिए। अब देखिए सेकंड पार्ट के लिए भी कुछ ऐसा ही बनेगा, क्योंकि यहाँ पे भी डैश दिया है। डैश मतलब होता है यूनिवर्सल सेट, तो मैं इसको यूनिवर्सल सेट मान ले रहा हूँ, इसको ए मान ले रहा हूँ, इसको बी मान ले रहा हूँ, ठीक है। तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, मैं आपसे पूछ रहा हूँ ए डैश मतलब क्या होता है? ए डैश मतलब होता है कि ए को छोड़कर बाकी सब, ए को छोड़कर बाकी सब मतलब ये वाला एरिया छोड़ दिया जाए तो पूरा का पूरा, ठीक है। तो मैं इसको रेड कलर से रिप्रेजेंट कर दे रहा हूँ, ठीक है। ये हो जाएगा ए डैश, जिसको मैं रेड कलर से मार्क कर रहा हूँ, ये हो जाएगा ए डैश, मतलब ए को छोड़ के सब कुछ, ठीक है। जिसको मैं रेड कलर से मार्क कर रहा हूँ वो है ए डैश, याद रखिएगा, ठीक है। ये क्या है, ए डैश है, ठीक। ये एरिया क्या है, ए डैश है, जिसको मैं रेड कलर से मार्क कर रहा हूँ, ठीक है। ए को छोड़ के सब कुछ, ठीक। और साथ में ये बोला है बी डैश, तो बी डैश मतलब क्या होता है कि इस एरिया को छोड़ के सब कुछ, ठीक है। बी डैश मतलब क्या होगा, इस वाले एरिया को छोड़कर सब कुछ। इस वाले एरिया को अगर छोड़ दूंगा तो ये एरिया दिखेगा ना हमें, ये अगल बगल वाला। तो बी डैश, बी डैश का हम लोग बनाएंगे, तो इसको मैं वाइट कलर से बना दे रहा हूँ बी डैश को, या काम कर रहे हैं ग्रीन कलर से बना दे रहे हैं बी डैश को। बी डैश में क्या आएगा, ये एरिया आएगा ना, जिसको मैं ग्रीन कलर से पेंट कर रहा हूँ। बी डैश में ये एरिया आएगा, ठीक है। बी डैश में बी को छोड़ के सब कुछ, बी डैश मतलब बी को छोड़ के सब कुछ, ठीक। तो आप देख पा रहे हैं ये ग्रीन वाला पोर्शन जो है वो बी डैश है और रेड वाला पोर्शन जो है वो ए डैश है। हमें ए डैश और बी डैश का इंटरसेक्शन करना है। तो बताइए दोनों का इंटरसेक्शन कहाँ हो रहा है, कहाँ पे लाल लाइन और हरी लाइन आपस में टकरा रही हैं। ए डैश मतलब लाल वाली लाइन, बी डैश मतलब ग्रीन वाली लाइन, कहाँ आपस में टकरा रही हैं। ध्यान से देखिए, ये वो रीज़न है जहाँ पे आपस में टकरा रही हैं। ध्यान से देखिएगा, जिसको मैं मार्क कर रहा हूँ यही वो रीज़न है जहाँ पे रेड लाइंस और ग्रीन लाइंस आपस में टकरा रही हैं। ये एरिया में नहीं टकरा रही हैं आपस में, ठीक है। तो ऐसा मैं कह सकता हूँ क्या कि ए डैश और बी डैश का इंटरसेक्शन एक्चुअली ये एरिया होगा, ये एरिया, ठीक है। तो यही हमारा आंसर होगा, ठीक है। ये जो एरिया है वो actually A dash intersection B dash का एरिया है, ठीक। थर्ड वाला लगाएंगे, तब तक इसे बना लीजिए। ये सेकंड वाले का आंसर था, किसका आंसर था, सेकंड वाले का, ओके। अब देखिए थर्ड क्या है, थर्ड है ए इंटरसेक्शन बी का डैश। तो क्योंकि फिर, फिर से मुझे डैश से मतलब है तो मैं इसको यू मान ले रहा हूँ, ठीक है, इसको ए मान ले रहा हूँ, इसको बी मान ले रहा हूँ। तो ए इंटरसेक्शन बी मतलब क्या होता है कि ए और बी कहाँ पे आपस में मिल रहे हैं, कॉमन रीजन। तो कॉमन रीजन क्या है, ये वाला है ना कॉमन रीजन। कॉमन रीजन यही है जिसको मैंने वाइट कलर से शेड किया है, ये रीज़न कॉमन है। लेकिन हमें ए इंटरसेक्शन बी का डैश निकालना है। डैश मतलब पूरे यूनिवर्सल सेट में से ये वाला पोर्शन हटा दीजिए, मतलब ए इंटरसेक्शन बी हटा दीजिए। तो जब ये हटा देंगे तो हमें बाकी एरिया मिलेगा, ये वाला एरिया, ठीक है। तो वही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। मतलब ए इंटरसेक्शन बी हटा देना है तो ये, ये एरिया हमें दिखेगा ना, जिसको मैं रेड कलर से मार्क कर रहा हूँ, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। यही एरिया दिखेगा ना हमें, ठीक है, कोई दिक्कत? इस बीच वाले को छोड़कर बाकी सब, वही हमारा A interse sorry A intersection B का डैश हो जाएगा। ये क्या आ जाएगा, ए इंटरसेक्शन बी का डैश, मतलब इस बीच वाले एरिया को छोड़ के सब कुछ। ए इंटरसेक्शन बी डैश मतलब इस बीच वाले एरिया को छोड़ के सब कुछ। ठीक है, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। ये थर्ड वाला था, तो आराम से बैठ के बना लीजिएगा, ये कोई दिक्कत नहीं है। आ, वीडियो को पॉज करके बनाइएगा क्योंकि मैं ऑब्वियस सी बात है मैं मिटा दूंगा। अब फोर्थ वाला देखिएगा, A dash union B dash है, तो फिर से डैश है तो हम लोग पहले इसको यूनिवर्सल सेट मान लेंगे, इसको ए मान लेंगे, इसको बी मान लेंगे। ठीक है, ए डैश मतलब ए को छोड़कर सब कुछ, ए को छोड़कर सब कुछ। ठीक है, तो मैं ए को छोड़कर सब कुछ, उसके लिए मैं इस वाले लाइन का यूज़ कर रहा हूँ, हॉरिजॉन्टल लाइंस का। ठीक है, ए को छोड़ के सब कुछ, तो जो रेड वाली लाइंस है वो ए को छोड़कर सब कुछ बता रही हैं। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, बहुत ही ध्यान से, क्रूशियल क्वेश्चन है ये, इंपॉर्टेंट भी है। ठीक है, हम लोग पैरेलल लाइंस ड्रॉ कर दे रहे हैं जिससे पता चलेगा ए डैश। ठीक, तो ये ए डैश वाला एरिया है। ओके, क्लियर है ना? अब ध्यान से सोचिएगा, बी डैश भी करना है। बी डैश मतलब बी को छोड़ के सब कुछ, बी को छोड़ के सब कुछ। तो बी को छोड़ के सब कुछ मतलब, बी को छोड़ के सब कुछ मतलब ये वाला एरिया ना, ये वाला। ठीक है, बी को छोड़ के सब कुछ मतलब ये इस वाले गोले को छोड़ के बाकी सबको हम लोग हरे कलर से पेंट कर देंगे। ठीक है, तो उसके लिए मैं ये वाली लाइन यूज़ कर रहा हूँ। ठीक, ये वाली लाइन, ओके, बन रहा है ना, ये गलती से बन गया ये वाली लाइन। ठीक है, ये हरी वाली लाइन नहीं होगी, गलती से बन गया है। ठीक है, फिर रेड वाली लाइन को वापस बना दे रहा हूँ मैं। ग्रीन वाली लाइंस ऐसे होके जाएंगी, बी के अंदर नहीं जा सकती हैं ग्रीन वाली लाइंस। ठीक है, ग्रीन वाली लाइंस बी के अंदर नहीं जा सकती हैं। ठीक, ओके, तो हमारा ए डैश लाल वाला पट्टी है और बी डैश ग्रीन वाला पट्टी है। हमें ए डैश और यू बी डैश का यूनियन करना है, मतलब लाल वाली लाइन और हरी वाली लाइन दोनों हमें आ, देखनी है। तो लाल वाली लाइन और हरी वाली लाइन दोनों चाहिए। ठीक है, तो वो कौन सा रीज़न है जिसमें दोनों हैं? ये पूरा का पूरा रीज़न है। देखिए बस इसी वाले रीजन में लाल और हरी लाइन नहीं आ रही हैं, इसी वाले रीजन में, बाकी सब में तो आ ही रही हैं, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये पूरा का पूरा region A dash union B dash होगा। ठीक है, ध्यान से देखिएगा, ये बीच वाला एरिया ही नहीं आ रहा, बाकी सब आ जा रहा है। यूनियन मतलब बाकी सब, तो इस बीच वाले में ही लाल और हरी लाइंस ड्रॉ नहीं हुई हैं, इसका मतलब बाकी सारे चीज़ें A union sorry A dash union B dash की हैं। तो चारों के चारों पार्ट का मैंने venn diagram बनवा दिया है, उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा, ठीक है। कोई डाउट है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। आपको मैं एक होमवर्क दे दे रहा हूँ, आप इसका venn diagram बनाइएगा, ए माइनस बी का डैश, इसका venn diagram बनाइएगा घर पे, ठीक है। आप लोग चाहें तो अपने venn diagram को डिस्क्राइब करके कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ठीक है। मैं आपका आंसर ज़रूर चेक करूँगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।